नमस्कार, डीडीयूपी देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं शिवांगी और बहुत स्वागत करती हूं आपका हमारे youth oriented programme youth junction में। दर्शकों, हमारा जो आज का युवा है वो अपने करियर को लेकर बहुत फोकस्ड है, लेकिन आज के समय को अगर देखा जाए तो सही करियर का चुनाव करना उतना आसान भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, कई सारे करियर ऑप्शंस हैं जिनको चूज करना, खुद के लिए क्या सही है ये डिसाइड करना कई बार थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो चलिए आपकी इसी मुश्किल को हम थोड़ा सा आसान करने की कोशिश करते हैं और आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो ये है कि मैनेजमेंट के क्षेत्र में आप अपना करियर कैसे बनाएं। तो इसी विषय पर ज्यादा जानकारी के लिए चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट सेगमेंट में। सो, मैनेजमेंट एक बहुत ही बड़ी फील्ड है और बहुत सारे ऐसे अगर आज के युवा, आज के यंगस्टर्स की हम बात करें तो हर लोग, हर युवा कहीं ना कहीं किसी अलग-अलग फील्ड में जाना चाहता है और करियर की नई ऊंचाइयों को छूना चाहता है। तो मैनेजमेंट की अगर हम बात करें, हमारे साथ मौजूद हैं गरिमा सिंह जी। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका हमारे प्रोग्राम में। मैम सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, अगर हम गर्ल्स की बात करें, बहुत गवर्नमेंट की भी चाहे बात करें या फिर आज की सोसाइटी को हम देखें तो गर्ल्स एजुकेशन पे लोग बहुत ज़्यादा बात करते हैं। तो अगर हम मैनेजमेंट की बात करें तो कितना ज़्यादा, अगर आप भी नोटिस कर रहे होगे कि गर्ल्स का कितना इन्वॉल्वमेंट है, अगर हम कंपैरिजन करें बॉयज़ एंड गर्ल्स में तो कितने ज़्यादा स्टूडेंट्स रहते हैं, या फिर अगर बहुत सारे ऐसे पेरेंट्स हैं जो अपनी जो डॉटर्स उनको कई बार ऐसा होता है कि मैनेजमेंट की जो फील्ड है उसमें नहीं भेजना चाहते हैं, सो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
धन्यवाद शिवांगी जी। मैनेजमेंट देखिए एक ऐसा पाठ्यक्रम है आज की तारीख में, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि पेरेंट्स, जैसा कि आपने कहा, तो पेरेंट्स हों चाहे बॉय हो या गर्ल हो, आज के मतलब हम 21वीं सदी में रह रहे हैं तो आज के तारीख में हम वो डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव नहीं देख रहे हैं बिल्कुल भी। और रही बात हमारे कॉलेज की, तो हम तो कहीं ना कहीं इस चीज़ का ही बढ़ावा देते हैं कि महिलाओं को, गर्ल्स को एजुकेशन प्रायोरिटी में दी जाए। और आज की तारीख में मैं ये चीज़ मुझे बहुत फ़ख्र होता है देखकर, ये कहकर कि भारत सरकार इस चीज़ में बहुत बड़ा रोल प्ले कर रही है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। मैनेजमेंट जैसे पाठ्यक्रम में लड़कियों को आगे मैं तो ये कहूँगी कि बढ़ाना चाहिए।
Girls are taking part in everything because it's their right.
Ma'am बहुत सही बात आपने अभी बोली कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो अभियान है, और वाकई में एक जो गर्ल की अगर हम बात करें, मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो time management according to me कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक गर्ल, एक महिला से ज़्यादा टाइम कैसे मैनेज करना है, आई डोंट थिंक सो कि कोई समझ सकता है। सो, इसी में मैम हम आगे ये भी जानना चाहेंगे कि गवर्नमेंट की पॉलिसी की ही अगर हम बात करें तो अभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है कि आप जितने भी प्रोफेशनल कोर्सेज हैं वो हिंदी में भी पढ़ाए जाने चाहिए। हिंदी जो कि हमारी राष्ट्रभाषा है, हमारे प्रधानमंत्री जी भी कहते हैं कि उससे हमें प्रमोट करना चाहिए। सो, अभी थोड़े टाइम तक क्या था कि लोगों को लगता था कि अगर हम इंग्लिश में बात कर रहे हैं तो ये एक फैशन स्टेटमेंट है। सो, किस तरीके से आपका लुकआउट है इस पे कि प्रोफेशनल कोर्सेज में हिंदी को कैसे आगे लाना चाहिए और किस तरीके से हमें हिंदी जो हमारी मातृभाषा है उसको प्रमोट करना चाहिए?
हिंदी हमारी मातृभाषा है और सरकार को इस चीज़ पे काम करना चाहिए कि, और ये, यही तो न्यू एजुकेशन पॉलिसी कह रही है कि जो भी आपकी मातृभाषा है, जो और रीजनल लैंग्वेजेस हैं, अगर आप बंगाली में तो आपके पाठ्यक्रम सब बंगाल में होने चाहिए, इंग्लिश छोड़ के। हाँ, अगर आप सपोज साउथ में हैं, दक्षिण भारत में, तो आपके पाठ्यक्रम सब वैसे होने चाहिए उस भाषा में, सिर्फ इंग्लिश आपका एक सब्जेक्ट, क्योंकि वो सेकंड लैंग्वेज, जैसे कि हमारे यहाँ फ्रेंच पढ़ाई जाती है, संस्कृत पढ़ाई जानी चाहिए। अब संस्कृत हमारे यहाँ तीन साल पढ़ाई जाती है, सिक्स्थ सेवेंथ एट्थ। भाई भारत की भाषा है वो, आना चाहिए हम लोगों को। हमारे न जाने कितने ग्रंथ उस पर लिखे हुए हैं। आप हिंदी में बात करें, अरे आप में वो कहाँ चला गया कॉन्फिडेंस? कॉन्फिडेंस अपनी भाषा पे रखें तो एक बार ये कॉन्फिडेंस हमारे दिल में आ जाए ना, अभी कॉन्फिडेंस दिमाग में हम लोग ला रहे हैं, दिल में लाइए इसका कॉन्फिडेंस, दिल में आ जाएगा ना, फिर आपको मतलब इंसान को डरने की ज़रूरत नहीं है। अपनी भाषा ही हमारे लिए काफ़ी है।
दर्शकों, यूथ जंक्शन के आज के एपिसोड में हम बात कर रहे हैं कि मैनेजमेंट के क्षेत्र में आप अपना करियर कैसे बनाएं। इसी विषय पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एक्सपर्ट डॉक्टर लक्ष्मी शंकर अवस्थी जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे कार्यक्रम में। अ, सर सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि मैनेजमेंट आखिर है क्या? ओवरऑल अगर हम मैनेजमेंट की बात करें तो ये कितना इम्पोर्टेंट है एक स्टूडेंट की लाइफ में और क्या है मैनेजमेंट?
धन्यवाद शिवांगी जी। आपने मैनेजमेंट की बात की। हमें लगता है कि जो मैनेजमेंट है वो जीवन का अभिन्न अंग है। हर स्तर पर मैनेज करना होता है, हर स्तर पे हर चीज़ को जीवन में मैनेज करना होता है। और जब हम अपने जीवन में मैनेजमेंट में कहीं भी कोई कमी आएगी तो वहाँ प्रॉब्लम्स आएंगी। तो एजुकेशन ऐसी होनी चाहिए जहाँ पर बच्चों को मैनेजमेंट की प्रॉपर ट्रेनिंग मिले। आपका एक प्रश्न है कि आखिर बच्चे मैनेजमेंट में अपना करियर कैसे बनाएं, तो आज हमें लगता है कि मैनेजमेंट के लिए यूजी लेवल पे जो प्रोग्राम्स हैं, जैसे BBA bachelor of business administration, BCom honours भी आपको कॉमर्स और मैनेजमेंट का कॉम्बिनेशन कंबाइन करके शिक्षा देता है। साथ में होटल मैनेजमेंट, इस तरीके से बहुत सारे मैनेजमेंट के कोर्सेज अवेलेबल हैं।
सर, बेसिक नॉर्मल कोर्सेज की अगर हम बात करें कि एक टाइम था जब ट्वेल्थ के बाद लोगों को सिर्फ बीए, बीएससी, बीकॉम सिर्फ तीन चीज़ें पता होती थी कि हमें यही करना है, तो उनको अगर हम ट्रेडिशनल कोर्सेज मान लें और आजकल के जो प्रोफेशनल कोर्सेज हैं उनमें क्या डिफरेंस है और आपको क्या लगता है कि क्यों लोगों का झुकाव ट्रेडिशनल कोर्सेज से हट के प्रोफेशनल कोर्सेज की तरफ जा रहा है?
अगर हम बात करें कि ट्रेडिशनल कोर्स और प्रोफेशनल कोर्स में क्या फ़र्क है, तो इसमें आप ऐसे समझ सकते हैं कि ट्रेडिशनल कोर्स बेसिकली एकेडमिक्स पे फोकस करते हैं। ट्रेडिशनल कोर्सेज जैसे बीए, बीएससी, बीकॉम, जिनमें इस बात का फोकस किया जाता है कि बच्चा पढ़ने में बहुत अच्छा हो, उसकी जो एकेडमिक परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छी हो। पर जब हम प्रोफेशनल लेवल की बात करते हैं तो प्रोफेशनल लेवल पे ऐसा बच्चा जो ऑलराउंडर हो, तो आपके दिमाग में ऐसा ज़रूर ये आएगा कि आखिर वो प्रोफेशनल बच्चा कैसा होता है। प्रोफेशनली जब हम किसी बच्चे को ग्रूम करते हैं, रेडी करते हैं, तो वो कैसा होता है। पहली बात तो यहाँ समझना ये ज़रूरी है कि जो प्रोफेशनल बच्चे की जो ट्रेनिंग कराई जाती है वो ट्रेडिशनल बच्चे से, ट्रेडिशनल जो एकेडमिक बच्चा होता है उसे थोड़ी सी अलग होती है। और प्रोफेशनल लेवल पे बच्चों को एकेडमिक के साथ साथ हम को करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी बेहतर तरीके से पार्टिसिपेट करवाते हैं। अब होता क्या है कि जो बच्चा हमारा प्रोफेशनली ग्रूम हो रहा है, ट्रेन हो रहा है, उसको time management, stress management, interpersonal skill, interview skills उसके अंदर बेहतर होनी चाहिए। उसको selecting best from the worst, वो प्रेशर हैंडलिंग कैपेसिटी उसके अंदर बहुत अच्छी होनी चाहिए, लीडरशिप क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। तो इन सारी चीज़ों की ट्रेनिंग उसको कॉलेज लेवल पे बहुत अच्छे तरीके से दी जाती है। उनको केस स्टडी बेस्ड पढ़ाया जाता है। जबकि अगर ट्रेडिशनल लेवल की बात करें तो एक सेट पैटर्न होता है कि एक बुक होती है, उसका एक प्रैक्टिकल होता है, उस तरीके से तैयार करते हैं। पर प्रोफेशनल लेवल पे क्या होता है, केस स्टडी बेस्ड तैयार कराया जाता है। कहीं कोई घटना हुई है, कहीं कोई रिजल्ट्स आए हैं, उन रिजल्ट्स को एनालाइज करना, एनालाइज करने के बाद में उसके आउटकम क्या आए हैं और उन आउटकम में बहुत सारे लोगों का क्या रुझान है और कौन सा तरीका बेहतर होगा इन स्थितियों से बाहर आने का, बेहतर करने का। तो प्रोफेशनल बच्चा जो होता है उसके पास बहुत सारी स्किल सेट होता है। उसका कम्युनिकेशन स्किल किसी ट्रेडिशनल बच्चे, किसी ट्रेडिशनल कोर्स करने वाले बच्चे से बेहतर होता है, यानी कि वो टाइम मैनेजमेंट भी जानेगा, स्ट्रेस मैनेजमेंट भी जानेगा, selecting best from the worst, खराब स्थिति से कैसे बेहतर करके लाता है, और साथ में उसके पास स्किल सेट्स बहुत अच्छे होंगे। अगर हम मैनेजमेंट में एडमिशन की बात करें तो हमें लगता है कि सबसे अच्छे एग्जाम्स में कैट और मैट को हम लेंगे। कैट प्रिपरेशन के लिए इनको एक ऑल इंडिया लेवल पे एग्ज़ाम्स होते हैं और बहुत सारे आईआईएम का सेंट्रलाइज्ड एग्जामिनेशन होता है।
और उन एग्ज़ाम्स में बच्चा का जो अच्छा परसेंटाइल आता है उसी के आधार पे उनको अलग अलग तरीके के आईआईएम्स में सिलेक्शन होता है। जिन बच्चों का परसेंटाइल थोड़ा सा कम होता है उनको जो टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं उनमें भी उनका जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट हैं या जो गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूट्स हैं उनमें उनका उसी मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होता है।
सर, क्लास ट्वेल्थ तक की अगर हम बात करें तो वो बहुत ही क्रीम पीरियड होता है कि स्टूडेंट के लिए, क्योंकि उसमें हमें कुछ भी आगे का नहीं सोचना होता है, जो हमारे पास थ्योरी है वो हमें पढ़ना है और एग्जाम दे के आ जाना है। एंड ट्वेल्थ के बाद की अगर हम बात करें तो बहुत सारी कन्फ्यूजन्स होती हैं और कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स पे प्रेशर रहता है रिलेटिव्स का, पेरेंट्स का, फ्रेंड्स का कि वो मेरा दोस्त ये करियर चूज़ कर रहा है, या फिर किसी के पेरेंट्स बोलते हैं कि तुम्हें ये करियर चूज़ करना चाहिए। तो आप ओवरऑल जो भी यूथ हमें देख रहा है इस समय, जो भी दर्शक हमें देख रहे हैं, चाहे वो पेरेंट्स हों चाहे वो स्टूडेंट्स हों, उनको आप क्या कहना चाहेंगे कि जब भी कोई बच्चा अपने करियर का चुनाव करे, अपने करियर में वो कुछ भी करना चाहता है, तो ऐसी कौन सी बातें हैं जो उसे ध्यान में रखनी चाहिए, ताकि वो हमेशा कहते हैं ना कि जो यूथ है वो हमारा फ्यूचर है, तो हमारा फ्यूचर किस तरीके से बढ़े, जो हमारा यूथ है वो किस तरीके से तरक्की करे, तो ऐसी कौन सी टिप्स हैं जो आप हमारे यूथ को देना चाहेंगे?
जब करियर के चुनाव करने की बात आती है तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि आखिर कोई किसी को लगता है कि हमें इंजीनियरिंग करनी चाहिए, किसी को लगता है कि हमें मैनेजमेंट में जाना चाहिए, किसी को लगता है कि हमें सिविल सर्विसेज की तैयारी करनी चाहिए। तो किस स्ट्रीम में कैसे कैसे करियर का चुनाव करना चाहिए? हमारा इसमें सीधा सा ये कहना है कि बच्चों को अपने करियर का चुनाव करते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि उनका इंटरेस्ट एरिया किधर है। जब वो अपने इंटरेस्ट के साथ जाएंगे, जब वो फ्लो के साथ जाएंगे, जब विंड के साथ जाएंगे, तो उनको अपनी ऊर्जा कम खर्च करनी पड़ेगी और जो ऊर्जा खर्च करेंगे वहां पे उनकी सफलता की चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे। एक और महत्वपूर्ण बात कि जब वो कोर्स का चुनाव ठीक से कर लें, उसके बाद ये ज़रूरी है कि इंस्टीट्यूशन का भी चुनाव बहुत अच्छा होना चाहिए। अब इंस्टीट्यूशन कैसा होना चाहिए? इंस्टीट्यूशन ऐसा होना चाहिए जो होलिस्टिक डेवलपमेंट के लिए जिम्मेदार हो, यानी कि बच्चे को ओवरऑल डेवलपमेंट करने की जिम्मेदारी ले और उसका संकल्प पत्र ऐसा होना चाहिए कॉलेज का कि वो उस बच्चे के लिए ओवरऑल डेवलपमेंट का कारण बने। अब क्या-क्या चीज़ें उसमें होनी चाहिए? पहली बात तो कॉलेज की ये जिम्मेदारी बनती है कि बच्चे के अंदर कम्युनिकेशन स्किल को इंप्रूव करे। कम्युनिकेशन स्किल जैसे डिबेट हो गया, एक्सटेम्परी हो गया, इस तरीके से बच्चे के अंदर ऐसा विकास डेवलपमेंट करे कि वो प्रॉब्लम्स को फेस कर सके और प्रॉब्लम्स को सही बात सही तरीके से रख सके। प्रॉब्लम्स जिंदगी में आती हैं पर उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कैसे करते हैं, ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। सही बात सही तरीके से सही समय पे कहने का तरीका उसको उस कॉलेज लाइफ में उसको सिखाया जाना चाहिए। यहाँ एक बात और मैं ऐड करना चाहूँगा कि कॉलेज मैनेजमेंट की भी जिम्मेदारी है कि बच्चों को स्ट्रेस फ्री एम्बियंस दें, और इसके लिए जो हमें समझ में आता है कि सनातन संस्कृति में सबसे बेहतर चीज़ ये है कि जो योगा को ऐड ऑन किया, सरकार ने भी योगा को प्रमोट किया है, हमारा कॉलेज मैनेजमेंट भी जो है इस तरीके की योगा की एक्टिविटी को बहुत प्रमोट करता है।
योगा से क्या होगा? योगा में अष्टांग योग को अगर फॉलो कोई व्यक्ति करता है तो जीवन में अगर जब मैं बात करता हूं selecting best from the worst, खराब स्थिति को कैसे अच्छे से हैंडल करते हैं, वो हमें योगा सिखाता है। अष्टांग योग की अगर मैं बात करूं तो पहला जो अंग है इसका वो यम, यम यानी कि बुराइयों को हटाना, अपने जीवन से बुराइयों को हटाना, नियम यानी कि अच्छी चीज़ों को, अच्छे नियम को ऐड करना, आसन यानी कि बॉडी को डिसिप्लिन में लाना, प्राणायाम यानी कि सांसों पे कंट्रोल करना, प्रत्याहार यानी कि इंद्रियों को कंट्रोल करना, धारणा यानी कि फोकस करना, किसी एक पर्टिकुलर गोल को लेकर के फोकस करना, और ध्यान यानी कि आप अपने जीवन में फोकस करने के साथ साथ अपने को कंसंट्रेट कर सकें टुवर्ड्स गोल और पीस पा सकें।
सर, अगर स्कोप की हम बात करें तो मैनेजमेंट कोर्स करने के बाद क्या करियर में प्रोग्रेशन होता है, क्या स्कोप और क्या अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं एक मैनेजमेंट कोर्स को करने के बाद?
शिवांगी जी, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि अगर कोई बच्चा मैनेजमेंट में पीजी लेवल पे क्या करना चाहता है तो हम सीधा सा ही कहेंगे कि आपको स्पेशलाइजेशन, स्पेशलाइज होने का मौका मिलता है। यानी कि जब आप एमबीए करते हैं, एक अच्छे इंस्टीट्यूट से करते हैं, तो आपके पास ये अपॉर्चुनिटी होती है कि आप जिसमें आपकी स्किल्स हैं, जिसमें आपका मन है, जिसमें आपका इंटरेस्ट है, जैसे आप ह्यूमन रिसोर्स के प्रति आपका अट्रैक्शन अच्छा है, आपको लगता है कि ह्यूमन को, ह्यूमंस को आप बहुत अच्छा मैनेज कर सकते हैं, तो वहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स के लिए एमबीए अलग से है। इंटरनेशनल, आपको इंटरनेशनल अफेयर्स में ज़्यादा इंटरेस्ट है तो इंटरनेशनल बिजनेस के लिए आपके पास वहाँ कोर्स उपलब्ध है।
जी, अब जैसे कि रिटेल मैनेजमेंट हो गया, होटल मैनेजमेंट हो गया, तो हम्म
होटल मैनेजमेंट, रिटेल मैनेजमेंट, इनमें आप अपने आप को स्पेशलाइज कर सकते हैं अगर आप उस डोमेन में कुछ अच्छा करना चाहते हैं।
सो स्कोप की अगर हम बात करें सर, तो क्या स्कोप आपको बच्चों के लिए नज़र आता है कि अगर वो स्पेसिफिकली अगर ये मैनेजमेंट कोर्स ही कर रहे हैं तो बाकी जो कोर्सेज हैं उनसे कितना अलग है ये मैनेजमेंट का कोर्स?
अगर आप बात करते हैं कि मैनेजमेंट कोर्स किसी दूसरे कोर्स से क्या अलग है, तो मैं कहूँगा कि आजकल अगर कोई किसी भी फील्ड में हो, हर फील्ड में मैनेजर्स की ज़रूरत है, हर फील्ड में एक ऐसे व्यक्ति की ज़रूरत है जो चीज़ों को मैनेज कर सके, अच्छे तरीके से मैनेज कर सके। तो अगर किसी व्यक्ति ने एमबीए करके रखा है तो निश्चित तौर पे उसकी किसी भी दूसरे कोर्स के करने के साथ-साथ या करने के अलावा उसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है उस ऑर्गेनाइजेशन में। अब अगर हम बात करें किसी व्यक्ति ने कोई पीजी किसी और स्ट्रीम से करके रखा है, मान लीजिए बीटेक ही करके रखा है, साथ में वो ये चाहता है कि उसे, उसने एमबीए भी कर लिया है, तो जब हम मल्टीनेशनल कंपनीज में जाएंगे तो जिसने किसी दूसरे कोर्स में बीटेक एमटेक करके रखा है, साथ में अगर वो एमबीए कर लेता है तो उसके पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती है, उसका जो स्केल होता है, उसका जो पेमेंट होता है, वो अपॉर्चुनिटी वहाँ पे ज़्यादा मिल जाती है, उस ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ की भी चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो आजकल लोग ज़्यादा ये चाह रहे हैं कि उनके पास कोई ऐसा बंदा हो जो मैनेजमेंट उसके पास कॉमन हो, तो मैनेजमेंट को एक ऑलराउंडर के तौर पे वो देखते हैं।
तो दोस्तों, बहुत सारी चीज़ें आपने सुनी, बहुत सारी चीज़ें ज़रूरी सीखी होंगी कि किस तरीके से मैनेजमेंट कोर्स बाकी कोर्सेज से अलग है, किस तरीके से क्या स्कोप है एक मैनेजमेंट कोर्स को करने के बाद। बहुत सारी जो बातें थी वो हमारे एक्सपर्ट ने आपको बताई।
अभी हमारे साथ कुछ स्टूडेंट्स भी मौजूद हैं जिनके कुछ सवाल हैं जो इन कोर्सेज को कर रहे हैं, तो उस पर जो हमारे एक्सपर्ट हैं वो अपने आंसर्स देंगे। तो चलिए क्वेश्चंस जानते हैं कि क्या स्टूडेंट्स के सवाल हैं और उनके क्या जवाब एक्सपर्ट देते हैं।
सर मेरा नाम शिवम वाजपेयी है और मैं पत्रकारिता एवं जनसंचार विभाग का छात्र हूँ। मेरा आपसे सवाल है कि ग्रेजुएशन में हमें थ्योरी पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए स्किल्स पर?
शिवम, आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा था कि ड्यूरिंग ग्रेजुएशन हमें प्रैक्टिकल ओरिएंटेड एजुकेशन फॉलो करनी चाहिए या हमें थ्योरी के मार्क्स के पीछे भागना चाहिए। तो इसमें हमारा सुझाव ये है कि थ्योरी के मार्क्स तो ज़रूरी होते हैं, क्योंकि हमें जो एकेडमिक इंडेक्स बनता है वहाँ पे मार्क्स की भी ज़रूरत होती है कई एग्जाम्स में, पर प्रैक्टिकल ओरिएंटेड जो हम स्टडी करते हैं उसका कोई तोड़ नहीं है, उसका कोई विकल्प नहीं है। तो हमें अच्छे मार्क्स लाना चाहिए, यहाँ तक तो ठीक है, पर अगर थोड़े से मार्क्स कम भी रह जाएं पर हमारा जो लर्निंग मॉडल होना चाहिए वो प्रैक्टिकल ओरिएंटेड होना चाहिए।
My self Misbah Abida. Ma'am, मेरा सवाल आपसे ये है कि हमारी ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव होते हैं, तो उन स्ट्रेस से हम कैसे डील कर सकते हैं अपनी डेली लाइफ में, अपनी आम ज़िंदगी में?
मिसबा, जब बात आती है स्ट्रेस की, हमारे जीवन में हम सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी कारण, चाहे वो परिवार हो, चाहे हमारी पढ़ाई हो या दोस्त हो, कुछ ना कुछ कारण से एक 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 मेंटल प्रेशर रहता ही है हमारी लाइफ में, जो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग पे एक अलग ही दबाव डालता है, जिससे कि कई बार हम उन चीज़ों पे ध्यान नहीं दे पाते हैं। मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप इन सब चीज़ों को ओवरकम कर लें, क्योंकि अगर हमें इनसे उबरना है तो वो हमारी जिम्मेदारी है। कई बारी माँ बाप किसी चीज़ से परेशान हैं, उनकी परेशानी देखकर हम भी परेशान हो पाते हैं, मगर कह नहीं पाते हैं। अगर आपको इन सब चीज़ों से उबरना है तो मेरे हिसाब से सबसे अच्छा सबसे अच्छा व्यायाम करने का जो या स्ट्रेस से उबरने का जो तरीका है वो है योगा। आप रोज़ सुबह या दिन भर में 24 घंटे में से आप 15 मिनट अपने लिए निकालें और योगा करें। योग आप चाहें तो प्राणायाम करें, कोई भी सूर्य नमस्कार करें, कोई भी एक्टिविटी आप योगा के नाम पे करें, आप खुद ऑब्जर्व करेंगे कि आपके जीवन में, आपके स्वास्थ्य में, स्ट्रेस लेवल में कितना फ़र्क पड़ता है।
My name is Aman. Sir मेरा ये क्वेश्चन है आपसे कि सर जैसे जब हम लोग प्लेसमेंट लग जाती है तो सर हम लोग सर जॉब के लिए जाते हैं, तो सर जब हम लोग नई कंपनी में जाते हैं तो सर बहुत सारे सपने संजो के जाते हैं कि कुछ नया करेंगे, कुछ नया सीखेंगे, मगर जब सर हमारा वास्तविकता से परिचय होता है तो सर हम देखते हैं कि वहाँ पे कुछ ऐसे लोग होते हैं कि जो हमें नीचा दिखाने में कुछ कसर नहीं छोड़ते हैं। तो सर मेरा सवाल ये है आपसे कि सर हम ऐसे लोगों से कैसे डील करें, अपने आत्मविश्वास को डगमगाने से कैसे बचाएं?
जो बच्चा कहीं भी जॉब करने के लिए एज अ फ्रेशर जाता है तो उसके सामने ये प्रॉब्लम आती है।
कि उसको जो सीनियर वहाँ होते हैं, जो स्किलफुल लो, लोग होते हैं, वो थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, क्योंकि उनका अपना एक अलग तरीके का ईगो होता है। तो अब एक फ्रेशर है, उसको कैसे डील करे? बेहतर तरीका इसका यह है कि अपनी स्किल्स को विनम्रता से रखें। कभी भी सीनियर्स को ये ना दिखाएँ कि आपको ये चीज़ आती है और आप बहुत आ, कुछ काबिल हैं, पर उसी बात को ठीक सही चीज़ सही तरीके से रखें। और एक जब लंबा समय उनके साथ आप व्यतीत करेंगे और जब उनकी आप मदद करेंगे तो आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, और जब आप किसी की हेल्प करते हैं तो आपकी स्किल्स एक नए तरीके से बढ़ती हैं। तो सबसे पहले कोशिश ये करनी चाहिए कि जो हमारे सीनियर्स हैं उनकी थोड़ी सी केयरिंग अप्रोच हो हमारी, और थोड़ा सा हमारा टेम्परामेंट भी ऐसा होना चाहिए ताकि उनकी हम किसी बात को एडजस्ट कर सकें, बर्दाश्त कर सकें। अगर हमारी स्किल्स बहुत अच्छी हैं, अगर हमारी ग्रूमिंग बहुत अच्छी है, अगर हमारे संस्कार बहुत अच्छे हैं, अगर हमने ऑड्स को हैंडल करना अपने ड्यूरिंग कॉलेज लाइफ अच्छे से सीखा है, तो वो ऑड जो सीनियर के द्वारा डेवलप किया जा रहा है उसे हम अच्छा से मैनेज कर लेंगे। और जब इस प्रक्रिया को हम लंबे समय तक फॉलो करेंगे तो जब हम सीनियर बनेंगे तो हम अपने जूनियर के साथ अच्छा बिहेव करेंगे।
मैं शोभना रस्तोगी और मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि मैनेजमेंट के अंदर बीजेएमसी कोर्स आता है?
जहाँ तक मैनेजमेंट का सवाल है तो मैनेजमेंट तो जीवन के हर पहलू में होता है। यानी कि जब मैनेजमेंट कोर्स की हम बात करते हैं तो लगभग जितने कोर्स जहाँ पर हमें मैनेजमेंट की टिप्स सिखाई जाती हैं वो सारे के सारे मैनेजमेंट पे ले सकते हैं। और बीजीएमसी एक ऐसा कोर्स है जिसमें हमारी पर्सनैलिटी को बहुत वाइड किया जाता है। हम शायद ही कोई ऐसा एरिया हो जो अछूता हो, तो बीजीएमसी के लोग तो सब कुछ कर सकते हैं। फोटोग्राफी से लेकर के एंकरिंग तक, एंकरिंग से लेकर के वो जो पीआर मैनेजमेंट होता है वहाँ तक करते हैं। हर विषय की उन्हें विस्तृत जानकारी होती है। शायद वो व्यक्ति उस डिपार्टमेंट में काम कर रहा हो, उसको शायद उतनी जानकारी ना हो, पर जो बीजीएमसी का मास्टर बच्चा होता है उसको उस डिपार्टमेंट की जानकारी होती है। इसलिए बीजीएमसी को मैनेजमेंट में माना जा सकता है, और अगर मानना चाहे तो माने, नहीं तो प्रोफेशनल तो मानेंगे।
मेरा नाम वर्तिका है और मेरा सवाल आपसे ये है कि आपने देखा होगा कि हर जगह हम मैनेजमेंट को बहुत ज़्यादा ही महत्वता देते हैं, हम देखते हैं हर जगह मैनेजमेंट है। तो मैं जानना चाहूँगी मैम कि आपके हिसाब से ऐसी कौन सी स्किल्स हैं जिनकी हमें ज़रूरत पड़ती है कि हमारा मैनेजमेंट अच्छा हो, एक सिंक्रोनाइज वे में हम मैनेजमेंट कर पाएँ?
सबसे पहले आ, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि महिलाएँ ये सवाल कर रही हैं। जब बात आती है मैनेजमेंट की, जब आप इन कोर्सेज में एंटर कर मतलब एंटर करते हैं, इनको पढ़ते हैं, सब में ज़रूर, और जब ये पढ़ने के बाद आप बाहर तो जाएँगे ही, जॉब करेंगे, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में एंटर करेंगे, वही बच्चा ज़्यादातर मैनेजमेंट लेता है। सब में ज़रूरी चीज़ जो है, पहले तो हमें होना चाहिए कॉन्फिडेंस।
ठीक है, क्योंकि समाज में कहीं ना कहीं आपके ज़िंदगी में ऐसे कोई ना लोग आएंगे, क्योंकि बीइंग अ फीमेल जो आपको दबाएंगे, दबना नहीं है, कॉन्फिडेंस होना चाहिए। जब आप मैनेजमेंट में एंटर कर रहे हैं, आप मैनेजमेंट के, के सब्जेक्ट्स को पढ़ रहे हैं, सबसे पहले तो जो आपकी जो बुक्स हैं, आपके जो टीचर्स हैं, उन पे ध्यान दें कि क्या लिखा है, कहाँ आपको, क्योंकि देखिए टीचर ही एक ऐसा व्यक्ति है जो सबसे पहले आपके जो एजुकेशन वाली प्रॉब्लम्स है उसको वो ही सॉल्व कर सकता है। आप जाइए, उनसे बात करिए, अपनी प्रॉब्लम्स को शेयर करें और खुलकर शेयर करें। ये ना सोचें कि वो क्या सोचेंगे, अरे मुझे ये आता नहीं है। दस बार पूछें, वो आपका हक है।
My name is Kumkum Verma. Sir, my question is कि हम लोग मैनेजमेंट को अपनी day to day day to day basic life में कैसे अप्लाई कर सकते हैं?
कुमकुम, आपका क्वेश्चन है कि मैनेजमेंट को हम डे टू डे लाइफ में कैसे यूज कर सकते हैं। जिंदगी जो है वो एक अनसीन है, यानी कि जो प्रॉब्लम्स जिंदगी में आने वाली हैं उन प्रॉब्लम्स को हम खत्म नहीं कर सकते, उन्हें मैनेज करना है। कुछ प्रॉब्लम्स तो ऐसी होती हैं कि जिन्हें हम नहीं चाहते हैं वो आ जाती हैं, पर कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं जिन्हें हम मैनेज ठीक से ना करने के कारण आती हैं। पर अगर हमारा कॉलेज लाइफ अच्छा है, हमारी एजुकेशन ठीक है, हमने ठीक से संस्कारों को और अपनी एजुकेशन को, या विद्या सा विमुक्त है, विद्या ऐसी जो बंधन से मुक्त करने वाली हो, इस तरीके से हमने अपनी स्टडी की है, तो वो जो मैनेजमेंट के गुर हमने सीखे हैं कोर्स के कंप्लीट करने के दौरान, तो वहाँ पर हम उनको एक्सपेरिमेंटली और एक्सपीरियंसली जब उन्हें अप्लाई करते हैं रियल लाइफ में, तो उनसे हम सॉल्व कर सकते हैं। जब हम केस स्टडी के जरिए स्टडी करते हैं, मैनेजमेंट में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि हम केस स्टडी के जरिए पढ़ाई करते हैं। केस स्टडी यानी उन प्रॉब्लम्स को कि लोगों ने लोगों के जीवन में किस किस तरीके से प्रॉब्लम्स आई और उसमें बेस्ट सोल्यूशन कैसा था, तो जब उसको हम उनसे मैच करते हैं, मैच करने के बाद हमें लगता है कि इस प्रॉब्लम को इस तरीके से सॉल्व किया जाना चाहिए।
अब बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका हमारे कार्यक्रम से जुड़ने के लिए और जो दर्शक हमें देख रहे हैं उनको इतनी सारी इन्फॉर्मेशन देने के लिए धन्यवाद सर।